हेलो, स्वागत है दोस्तों आप सभी का Samad's Easy Biochemistry पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे Classification of Carbohydrates अर्थात कार्बोहाइड्रेट वर्गीकरण। कार्बोहाइड्रेट्स को मुख्यतः तीन समूहों में विभाजित किया गया है, मोनोसैकेराइड्स, ओलिगोसैकेराइड्स और पॉलीसैकेराइड्स। आइए सबसे पहले मोनोसैकेराइड्स के बारे में जानते हैं। मोनोसैकेराइड्स, मोनो का मतलब होता है एक। मोनोसैकेराइड्स में केवल एक शुगर यूनिट होते हैं, एक शुगर मॉलिक्यूल होता है जिसको हम आगे और हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते हैं। ये सिंपल शुगर्स होते हैं, स्वाद में मीठे होते हैं, बेरंग होते हैं, क्रिस्टली होते हैं और पानी में आसानी से घुल जाते हैं। इन शुगर्स में मौजूद कार्बन की संख्या के आधार पर तथा फंक्शनल ग्रुप के आधार पर आगे और उप विभाजित किया गया है। इनमें मौजूद कार्बन एटम की संख्या के अनुसार ट्रायोज, अगर तीन कार्बन मौजूद हो तो एग्जाम्पल डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन, टेट्रोज चार कार्बन वाले शुगर्स एग्जाम्पल एरिथ्रोलोज, पेंटोजेस पांच कार्बन वाले sugar example ribose, hexoses six carbon वाले शुगर एग्जाम्पल ग्लूकोज, हेप्टोजेस सात कार्बन एटम वाले एग्जाम्पल ग्लूकोहेप्टोज। अब इनमें मौजूद फंक्शनल ग्रुप के आधार पर अल्डोजेस, अगर इनमें अल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट हो तो, मौजूद हो तो एग्जाम्पल ग्लूकोज। कीटोजेस, अगर इनमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप मौजूद हो तो एग्जाम्पल फ्रुक्टोज। ओलिगोसैकेराइड्स, ओलिगो का मतलब होता है फ्यू, कुछ शुगर यूनिट जिनकी संख्या दो से दस हो सकती है और वो एक दूसरे से ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड से जुड़े होते हैं। इनमें मौजूद शुगर मॉलिक्यूल की संख्या के आधार पर इन्हें आगे और बांटा गया है। डाइसैकेराइड्स, यानी इनमें दो शुगर यूनिट मौजूद होते हैं, दो शुगर यूनिट ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड से अटैच्ड होंगे, जुड़े होंगे। लैक्टोज, माल्टोज, सुक्रोज। ट्राइसैकेराइड्स, यदि इनमें तीन शुगर यूनिट्स हों तो एग्जाम्पल रैफिनोज। टेट्रासैकेराइड्स, यदि इनमें चार शुगर यूनिट्स होंगे एग्जाम्पल स्टाकायोज। पॉलीसैकेराइड्स, पॉली का मतलब होता है मेनी, बहुत बहुत ज़्यादा शुगर यूनिट जिनकी संख्या सौ या हज़ार हो सकती है, एक दूसरे से ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड से जुड़े होते हैं। ये एमरफस होते हैं, यानी जिनका कोई शेप, आकार नहीं होता है, टेस्टलेस होते हैं, बेस्वाद होते हैं, पानी में आसानी से घुलते नहीं हैं और इनका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ज़्यादा होता है।
इन्हें इनमें मौजूद शुगर के प्रकार के अनुसार उपविभाजित किया गया है होमोपॉलीसैकेराइड्स और हेटेरोपॉलीसैकेराइड्स में। होमोपॉलीसैकेराइड्स, होमो का मतलब होता है सेम। होमोपॉलीसैकेराइड्स में एक ही प्रकार के शुगर मॉलिक्यूल्स या शुगर यूनिट्स होते हैं। Example starch, glycogen, cellulose. Heteropolysaccharides, heteropolysaccharides में विभिन्न प्रकार के शुगर मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं। एग्जाम्पल ग्लाइकोसामिनोग्लाइकन्स और एगारोज। आइए दोस्तों इस वर्गीकरण को जल्दी से समराइज कर लेते हैं, सारांश में देख लेते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स को तीन समूहों में बांटा गया है, मोनोसैकेराइड्स, ओलिगोसैकेराइड्स और पॉलीसैकेराइड्स। मोनोसैकेराइड्स को इनमें मौजूद कार्बन की संख्या के अनुसार तथा फंक्शनल ग्रुप के आधार पर उपविभाजित किया गया है। ओलिगोसैकेराइड्स को इनमें मौजूद शुगर मॉलिक्यूल्स की संख्या के आधार पर डाइसैकेराइड्स, ट्राइसैकेराइड्स, टेट्रासैकेराइड्स एक्सेट्रा में उपविभाजित किया गया है। पॉलीसैकेराइड्स को इनमें मौजूद शुगर के प्रकार के अनुसार होमोपॉलीसैकेराइड्स तथा हेटेरोपॉलीसैकेराइड्स में बांटा गया है। आइए दोस्तों एक सिंपल सा निमोनिक अर्थात स्मृति सहायक इस आसान से क्लासिफिकेशन के लिए देख लेते हैं। My obedient pet, which stands for monosaccharides, oligosaccharides, polysaccharides. दोस्तों मैं इन सभी संसाधनों का कृतज्ञ हूं जिनकी बदौलत मैं ये वीडियो बना पाया। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और याद रखिए, biochemistry is easy. Thank you so much.